Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज हम करेंगे quadratic equation की एक्सरसाइज 4.2। पिछले लेक्चर में हमने 4.1 कंप्लीट कर ली थी, तो अब 4.2 के फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। इसका फर्स्ट पार्ट है find the root of quadratic equation. किसी भी quadratic equation के रूट फाइंड आउट करने के लिए हमें उस इक्वेशन के फैक्टर्स निकालने होते हैं। तो फैक्टर निकालने के लिए हमें क्या करना है, आप ध्यान से देखिएगा, मैं ये बता रही हूँ आपको। ये देखिए फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन है हमारे पास। इसमें लिखा है हमने, इक्वेशन है हमारी x square minus three x minus ten equal to zero. X square minus three x minus ten equal to zero. तो यहाँ हमें क्या करना है, टेन के फैक्टर्स करने हैं जिनको सब्ट्रैक्ट करके थ्री आए, क्योंकि यहाँ पर जो साइन होता है उसके अकॉर्डिंग हमें वर्क करना पड़ता है कि अगर यहाँ माइनस होगा तो सब्ट्रैक्ट करके थ्री आना चाहिए, अगर यहाँ प्लस होता तो ऐड करके थ्री आना चाहिए था। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर माइनस साइन है कांस्टेंट टर्म के साथ, तो सब्ट्रैक्ट करके अगर थ्री आएगा तो हमारा वो फैक्टर होगा। अब हम टेन के कैसे फैक्टर कर सकते हैं, टेन के फैक्टर कर सकते हैं हम फाइव टू ज़ा टेन, और कुछ हो ही नहीं सकते टेन के। एक हो सकता है टेन वन ज़ा टेन, तो टेन और वन को सब्ट्रैक्ट करके तो बनेगा नाइन, बट हमें क्या चाहिए थ्री, तो फाइव और टू को करेंगे मल्टीप्लाई, तो फाइव टू ज़ा टेन, फाइव माइनस थ्री अगर हम करेंगे तो थ्री आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा फैक्टर होगा जो हम ले सकते हैं। तो इसलिए यहाँ देखो आप नेक्स्ट लाइन में यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, x square minus three x, minus three x की जगह ये नेक्स्ट लाइन में लिखा हुआ है minus five x plus two x, क्योंकि अगर मैं थ्री की माइनस थ्री की जगह यहाँ पर फाइव माइनस टू लिखती हूँ यहाँ पर इस जगह, तो अगर हम अंदर इस माइनस की मल्टीप्लाई करेंगे और एक्स हमारे बाहर बाहर है तो फाइव एक्स बन जाएगी ये वाली टर्म, प्लस ये वाला माइनस और ये वाला माइनस प्लस बन जाएगा, प्लस टू एक्स बन जाएगी सेकेंड टर्म। तो इसलिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, डायरेक्ट शॉर्टकट में लिखा है x square minus five x plus two x minus ten. इसके बाद नेक्स्ट, अब हम इन दोनों पार्ट्स में से अगर x common लेंगे तो ये बन जाएगा, इन दोनों पार्ट से अगर हम x to common लेंगे तो ये बन जाएगा। हमें ये इस तरह से बनाना है, यही आपको पता लग जाएगा कि फैक्टर आपने ठीक किए हैं या नहीं किए। अगर ये ब्रैकेट के अंदर वाला सेम आ जाता है that means आपने फैक्टर ठीक किए हैं। यहाँ पर साइन भी चेंज नहीं होना चाहिए, सेम होना चाहिए। जैसे यहाँ पर x minus five है, यहाँ पर भी x minus five है, तो ये दोनों सेम आ गए आपके। तो यहाँ पर इसका मतलब हमारा ये ठीक है, हमने फैक्टर्स ठीक किए हैं। अब हम इन दोनों टर्म्स में से, इन दोनों टर्म्स में से x minus five अगर कॉमन ले लें तो x का माइनस फाइव बाहर आ जाएगा, इस टर्म में से बचेगा x, ये लिख दिया, और दूसरी टर्म में से बचेगा प्लस टू, ये वाला, तो x plus two हमारी दूसरी टर्म आ गई। तो एक टर्म आ गई x minus five और दूसरी टर्म आ गई x plus two, ठीक है। तो यहाँ क्या बने, हमारे दो फैक्टर बन गए ये। अब इनको अगर मैं इक्वल टू ज़ीरो रखती हूँ दोनों को अलग अलग, तो x minus five equal to zero अगर हम लेंगे तो एक फैक्टर बन जाएगा x is equal to five, और x plus two is equal to अगर मैं ज़ीरो लेती हूँ तो क्या बनेगा factor, x is equal to minus two. तो ये हमारे दो फैक्टर आ गए हैं, that is x is equal to five and x is equal to minus two, ठीक है। अब आते हैं इसके सेकंड पार्ट पे। Second part is two x square plus x minus six. तो अब ये देखो कांस्टेंट टर्म के साथ फिर से माइनस साइन है, तो हमें जो भी यहाँ पे लाना है वो माइनस सब्ट्रैक्ट करके आना चाहिए। अब यहाँ पर एक चीज़ और है कि हमारी जो भी इक्वेशन गिवन है, इस इक्वेशन में कांस्टेंट जो हमारी फर्स्ट वाली टर्म है उसके साथ कुछ वेरिएबल है। यहाँ पर देखिए टू एक्स स्क्वायर है, अगर यहाँ सिंपल एक्स होता तो, तो हमारे सिक्स के फैक्टर कर रहे थे हमें, बट यहाँ पर कितना दिया हुआ है टू एक्स स्क्वायर, तो टू एक्स स्क्वायर टू और ये वाले सिक्स की अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो ट्वेल्व बनेगा। तो ट्वेल्व के ऐसे फैक्टर करने हैं जिनको सब्ट्रैक्ट करके वन आए, क्योंकि बीच में एक्स है सिर्फ, तो वन आएगा। तो ट्वेल्व के फैक्टर हम क्या क्या बना सकते हैं, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व या फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हमारे यहाँ पर बन जाएंगे, क्योंकि फोर माइनस थ्री करने के बाद हमारा एक्स वन बचेगा, एक्स बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने फोर और थ्री फैक्टर लिए, तो two x square plus four x minus three x minus six ये आ गया। अब फर्स्ट टर्म में से टू एक्स कॉमन ले लेंगे, सेकंड टर्म में से थ्री कॉमन ले लेंगे माइनस का, तो अंदर x plus two x plus two बचा।
दोनों साइड, दोनों में से x प्लस टू को भी कॉमन लिया, टू एक्स माइनस थ्री दूसरी टर्म बन गई। ठीक है, तो यहाँ इस तरह से हमारे पास ये सॉल्व हो गया सेकंड पार्ट। अभी सेकंड पार्ट के दो वैल्यूज़ निकली जब हमने इक्वल टू ज़ीरो पुट किया, तो वे दो वैल्यू क्या निकलेंगी हमारी, x is equal to minus two और x is equal to three by two. अब आते हैं थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट में हमारे अंडर रूट है। अब अंडर रूट में वैसे कोई देखने में थोड़ा मुश्किल है, मगर वैसे करने में ये मुश्किल नहीं है। ये देखिए यहाँ पे x के साथ, एक्स स्क्वायर के साथ अंडर रूट टू है और बाद में कांस्टेंट टर्म है फाइव अंडर रूट टू। तो अंडर रूट टू और फाइव अंडर रूट टू की जब मैं मल्टीप्लाई करूँगी तो five into under root two under root two multiply होकर हो जाएगा टू, तो फाइव इंटू टू बन जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन। तो टेन के ऐसे फैक्टर करने हैं जिनको ऐड करके सेवन बने। ये देखिए बीच में, तो फाइव टू ज़ा टेन, सिंपल, फाइव और टू सेवन हो जाते हैं। तो यहाँ पर फाइव प्लस, यहाँ पे आ गया बीच में five x plus two x, seven x की जगह। यहाँ पे प्लस साइन था तो हमें ऐड करके ही लाने थे फैक्टर्स, तो ये आ गया। अब इसको कॉमन लेंगे, सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा। अब यहाँ से हमें x की वैल्यू निकालनी है। इस पहले वाले टर्म के इक्वल ज़ीरो पुट करेंगे तो x is equal to आ जाएगा हमारा minus under minus five by under root two, और सेकेंड टर्म के इक्वल ज़ीरो पुट करेंगे तो x is equal to minus under root two. तो ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। थर्ड पार्ट भी सॉल्व हो गया। इसके बाद आएगा फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट में हमें क्या करना है, इक्वेशन थोड़ी अलग तरह से दी हुई है। Two x square minus x plus one by eight is equal to zero. तो अब हमें पहले ये वन बाई एट को बाहर करना पड़ेगा। वन बाई एट मैंने कॉमन ले लिया, तो वन बाई एट जब हम बाहर लेंगे तो ये वाली टर्म में वन बाई इस वाली टर्म में एट से मल्टीप्लाई हो जाएगी, ये वाले टर्म में एट से मल्टीप्लाई हो जाएगी, ये वाले टर्म में एट से मल्टीप्लाई होगी तो वन हो जाएगा। ठीक है, तो इसको हम लिखने का तरीका ये भी बोल सकते हैं, two x square minus x plus one by eight, ये था हमारे पास। तो अगर हम इस पूरी इक्वेशन को एट से मल्टीप्लाई कर दें, एट से मल्टीप्लाई कर दें, two x square minus x plus one by eight, तो एट से मल्टीप्लाई किया तो हमें डिवाइड भी करना पड़ेगा। ठीक है, तो एट बाई एट लिख दिया। जो ये ऊपर वाला एट है इसकी मैंने अंदर मल्टीप्लाई कर दी पूरी इक्वेशन में, तो कितना बनेगा, एट टू ज़ा एट टू ज़ा सिक्सटीन जो यहाँ आया फर्स्ट वाला। इसके बाद एट की यहाँ आएगा तो एट एक्स आ जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ एट बाई एट हो जाएगा तो एट बाई एट का वन बन जाएगा। ठीक है? तो इसलिए बाहर वन बाई एट बचा और बाकी अंदर सेम आ गया जो मैंने अभी आपको बताया। ठीक है? इसके बाद अब हम बाहर वाले को एज it is रखेंगे और अंदर वाले को सॉल्व कर लेंगे। अंदर हमें क्या करना है? सिक्सटीन के सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन। सिक्सटीन के ऐसे फैक्टर जिनको ऐड करके एट बने, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो फोर प्लस फोर करके एट आ जाएगा तो एट एक्स की जगह ये आ गया minus four x minus four x. ठीक है? अब यहाँ दोनों में से कॉमन लेंगे फोर एक्स, यहाँ से कॉमन लेंगे माइनस वन तो ये वाली term four x minus one. अब जब इसको कॉमन लेंगे तो दूसरी टर्म भी हमारी फोर एक्स माइनस वन ही बन जाएगी, तो फोर एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। ठीक है? तो अब यहाँ से एक्स के फैक्टर बन गए हमारे one by four and one by four. ठीक है? तो ये दोनों हमारे क्या बने? एक्स के फैक्टर। ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। Next question is hundred x square minus two x plus one equal to zero. तो हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड, हंड्रेड के ऐसे फैक्टर्स जिनको सम करके ट्वेंटी आए, टेन टेन ज़ा हंड्रेड, तो टेन प्लस टेन ट्वेंटी हो जाएगा। ये फैक्टर बन गए। सॉल्व किया, टेन एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर बन गया। तो टेन एक्स माइनस वन को जब हम सॉल्व करेंगे तो आएगा x is equal to one by ten. Whole square है तो दो वैल्यूज आ गई, one by ten comma one by ten. तो ये आपका क्वेश्चन नंबर वन का फिफ्थ पार्ट भी सॉल्व हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। अब यहाँ पे हमें यहाँ से इक्वेशंस बनानी पड़ेंगी जो हमें गिवन है थ्योरेटिकल फॉर्म में। John and Jivanti together have forty five marbles. Both of them lost five marbles and the product of the number of marbles they now have is 124. Find out how many marbles they had to start with. Starting में उनके पास कितने मार्बल थे हमें ये फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो अब हम इसके लिए equation बनाएंगे। सॉल्यूशन देखते हैं फर्स्ट वाले का।
Let the number of John's marbles x, हमने जॉन के लेट कर लिए एक्स हैं। Therefore number of marble Jeevanti total forty five थे, फोर्टी फाइव माइनस एक्स जीवंती के पास होंगे, ठीक है। आफ्टर लूजिंग फाइव में मार्बल्स, इसमें लिखा है कि दोनों ने फाइव फाइव मार्बल्स गुम कर दिए हैं, तो उसमें से जॉन के पास कितने बचे, एक्स माइनस फाइव, जीवंती के पास बचे forty five minus x minus five, it means forty minus x. तो ये हमारे इक्वेशंस बनी है अभी। अब नेक्स्ट जो कंडीशन दे रखी है वो दी हुई है, it is given that the product of their marbles, अब जो मार्बल उनके पास बचे हैं उनका प्रोडक्ट 124 है, तो x minus five and forty minus x equal to one twenty four given है। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये equation आ जाएगी, क्योंकि हम x माइनस फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी माइनस एक्स से, तो जो भी आएगा 124 को भी लेफ्ट साइड पे ले आएँगे, उस सबको ऐड सब्ट्रैक्ट जो भी करेंगे उसके बाद हमारी equation सॉल्व होके ये आ जाएगी। तो यहाँ से अब हम फिर से 324 के ऐसे फैक्टर करेंगे जिनका सम करके 45 आए, तो जो हमने फैक्टर निकाले वो फैक्टर निकले हैं हमारे थर्टी सिक्स नाइन ज़ा थ्री ट्वेंटी फोर, तो थर्टी सिक्स एंड नाइन को ऐड करके 45 बन जाएगा, तो ये हमारा फैक्टर आ गया। अब इन दोनों फैक्टर्स को सॉल्व करेंगे जैसे हमने अभी फर्स्ट क्वेश्चन में किया। यहाँ से x की दो वैल्यूज निकल जाएंगी, x equal to thirty six and x is equal to nine. तो क्या हुआ, जॉन के मार्बल थे x मतलब 36, अगर हम ये लेट करते हैं तो जीवंती के पास मार्बल होंगे 9। अगर हम जॉन के मार्बल लेते हैं, x की वैल्यू लेते हैं 9, तो जीवंती के पास मार्बल बचेंगे 36। तो किसी के भी पास 36 और किसी के भी पास 9 हो सकते हैं। 36 और 9 हमारे पास दो फैक्टर आ गए, ठीक है। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन पहले हम रीड करते हैं ऊपर से। A cottage industry produce a certain number of toy in a day. The cost of production of each toy in rupee was found to be 55 minus the number of toys produced in a day. On the particular day, the total cost of production was 750. Find out the number of toys produced on the day. तो हमें नंबर ऑफ टॉयज निकालने हैं। सबसे पहले हमें फाइंड आउट करने के लिए पहले लेट करना पड़ेगा। Let the number of toy produce to be x.
लेट कर लिया। Cost of production of each toy क्या है? माइनस एक्स फिफ्टी फाइव टोटल थी फिफ्टी फाइव माइनस एक्स वो लेस करनी थी ना तो माइनस कर दी। हमने fifty five minus number of toy produced number of toy produced कितनी है? एक्स तो फिफ्टी फाइव माइनस एक्स हमने यहाँ पर ले लिया। It is given that total production of toy is equal to seven fifty rupees ये भी ले लिया। तो सेवन एक्स और दोनों का प्रोडक्ट जो है वो सेवन फिफ्टी है तो टोटल हम क्या लेंगे? Fifty five minus x into x is equal to seven fifty. अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो इक्वेशन बनेगी। उस इक्वेशन में मुझे सेवन फिफ्टी के ऐसे फैक्टर करने हैं जिनको ऐड करके फिफ्टी फाइव बने तो सेवन फिफ्टी के फैक्टर किए हमने थर्टी इंटू ट्वेंटी फाइव। तो ये दोनों फैक्टर आए, इसके अकॉर्डिंग हमारी ये इक्वेशन बनी। अब ये, अब पहले वाले पार्ट में से x कॉमन लिया, दूसरे में से थर्टी कॉमन लिया तो ब्रैकेट के अंदर सेम आ गया। तो x की दो वैल्यूज आ गई हमारे पास, x is equal to twenty five और x is equal to thirty. Hence the number of toys will be either twenty five और थर्टी। ठीक है, x की दो वैल्यूज हैं तो इन दोनों में से कोई से भी नंबर ऑफ टॉय हो सकता है। Okay, now come to the question number three. Find two numbers whose sum is 27 and product is 182. अब हमें नंबर देखने हैं, दो वैल्यूज निकालनी है जिनका सम 27 हो और प्रोडक्ट 182 हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। First find number, first number is x and the second number is 27 minus x, क्योंकि दोनों नंबर का सम 27 है। अगर एक नंबर हमारे पास x है तो दूसरा नंबर 27 माइनस एक्स हो जाएगा ऑटोमेटिक, और दियर प्रोडक्ट क्या बनेगा, x into twenty seven minus x. ठीक है, तो अब इससे हम इक्वेशन बना लेंगे। x into twenty seven minus x, value given है हमें, प्रोडक्ट कितना है 182, तो वो 182 ले लिया और इनको सॉल्व किया तो हमारी इक्वेशन बनी। अब 182 के ऐसे फैक्टर करने हैं जिनका सम 27 हो, तो 182 के फैक्टर आए हमारे 14 इंटू थर्टीन, तो 14 प्लस 13 करेंगे तो 27 बनेगा। तो ये हमारे फैक्टर्स बन गए, सॉल्व किया तो x की वैल्यू हमारे पास दो आ गई यहाँ से, x is equal to thirteen और x is equal to fourteen. First number thirteen, second number fourteen.
These are the numbers 13 and 14 whose sum is 27 and product is 182. Now come to the question number 4. Find two consecutive positive numbers sum of whose square is 365. हमें कॉन्जिक्यूटिव नंबर लेने हैं तो अगर मैं पहला नंबर x लेती हूँ तो उसके अगला नंबर x प्लस वन होगा, ठीक है। उनके सम ऑफ स्क्वायर्स, अब पहले हमें स्क्वायर करना है x square, x plus one का स्क्वायर करेंगे तो x प्लस वन का होल स्क्वायर, उनका सम है 365, ये गिवन है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमारी equation बन जाएगी एक्स स्क्वायर में x square plus x minus one eighty two. तो वन एटी टू के ऐसे फैक्टर करने हैं जिनको सब्ट्रैक्ट करके 1 आए, क्योंकि बीच में एक्स है सिर्फ, तो वन एक्स मान लेंगे। तो फोर्टीन इंटू थर्टीन फैक्टर आए हैं, fourteen minus thirteen is equal to one. तो ये सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमारी एक्स की वैल्यू निकल जाएगी थर्टीन एंड माइनस फोर्टीन। हमें कहा था पॉजिटिव इंटीजर्स, तो हम सिर्फ x की वैल्यू 13 ले सकते हैं, 14 वाले माइनस फोर्टीन को हम नहीं लेंगे। तो x की वैल्यू अगर 13 है तो एक फैक्टर, एक वैल्यू अगर 13 है तो next value x plus one होगी, 13 प्लस वन मतलब 14। तो ये हमारे टू पॉजिटिव इंटीजर्स आ गए। Next question number 5, the altitude of, now come to the next question, the altitude of the right triangle is 7 centimeter less than its base. If the hypotenuse is 13 centimeter, find the other two sides. सबसे पहले हमें बेस सेलेक्ट करना पड़ेगा, ले लिया हमने उसको x सेंटीमीटर। इट्स एल्टीट्यूड क्या है, 7 लेस है, तो x माइनस सेवन सेंटीमीटर हो गया। From Pythagoras theorem base square is equal to, oh, sorry, sorry, base square plus altitude square is equal to hypotenuse square. तो बेस हमारे पास x है तो x square, altitude x minus seven, तो x माइनस सेवन का square and equal to thirteen square, ये गिवन है। तो इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ से equation बन जाएगी। Equation आई हमारी x square minus seven x minus sixty सिक्सटी के ऐसे फैक्टर करने जिनको सब्ट्रैक्ट करके सेवन बने। ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, तो ट्वेल्व एक्स और फाइव एक्स ये ले लिया हमने, सॉल्व किया तो यहाँ से x की वैल्यू आई हमारे पास twelve and minus five. Since sides are always positive, हमें साइड्स निकालनी है ट्राइंगल की, तो जो साइड होंगी वो पॉजिटिव ही होंगी, तो इसलिए हम ट्वेल्व वाला कंसीडर करेंगे। तो अगर गिवन ट्राइंगल में x की वैल्यू ट्वेल्व हो गई हमारे पास, तो एल्टीट्यूड की value twelve minus seven five centimetre हो गई। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो गया। Now come to the last question, that is sixth question. A cottage industry produce a certain number of pottery articles in a day. It was observed on a particular day that the cost of product production of each article in rupee was 3 more than twice the number of article product produced on that day. ये चीज़ हमें ध्यान रखनी पड़ेगी कि थ्री मोर है ट्वाइस से, ठीक है। तो थोड़ा सा पढ़ते टाइम थोड़ा ध्यान रखना है कि कुछ गड़बड़ ना हो। If the total cost of production on that day was ninety, find the number of article produced and cost of each article. तो सबसे पहले हमने लेट कर लिया number of article produced to be x. Therefore cost of product कितनी होगी, twice x, two x plus three, more than that यहाँ लिखा हुआ था, दिया हुआ है कि more three more than twice the number. Number हमने लेट किया एक्स, तो उसका ट्वाइस करेंगे पहले two x plus three, three more था, तो ये हमारा बन गया कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और नंबर ऑफ आर्टिकल का मल्टीप्लाई करके हमें गिवन है नाइन्टी, ठीक है, तो ये हमने ले लिया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमारे पास एक इक्वेशन बन जाएगी। वो इक्वेशन जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास x की दो वैल्यूज आएंगी, x is equal to minus fifteen by two and x is equal to six. As the number of article produced can only be positive integer, so we can take only x is equal to 6. Hence, number of article produced are 6. Cost of each article 2x plus 3, 2 into 6 plus 3, 2 6 are 12 plus 3, it means 15 rupees. Her article की कॉस्ट कितनी हो गई, 15 rupees. This is all about 4.2. तो अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। यहाँ पे मैंने आपको पूरी एक्सरसाइज एक्सप्लेन कर दी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.